Hello everyone, welcome to jrfadda। मैं अदिति आप सभी लोगों के लिए आज लेके आई हूँ एक ऐसा वीडियो जिससे मुझे ऐसा लगता है कि आप सभी लोगों के सीधा-सीधा, अ, 8 से 10 नंबर हैं जो बढ़ सकते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चंस जिनको आपको डेफिनेटली Challenge करना चाहिए मेरे पर्सपेक्टिव से, वो मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप फॉर the first time मुझे देख रहे हैं तो मेरा नाम अदिति है। पेपर 1 और पेपर 2 कंप्यूटर साइंस मैं आप सभी लोगों को पढ़ाती हूँ और कल भी मैंने आप सभी लोगों के लिए एक डिटेल वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कंप्लीट आंसर की का एनालिसिस किया UGC NET की, और फिर आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व भी, अराउंड 80 प्लस क्वेश्चंस तो मैंने कल रात को ही सॉल्व कर दिए थे और बचे हुए 20 क्वेश्चन जो है वो भी मैं आप लोगों के लिए चैनल पर जल्दी सॉल्व करने वाली हूँ। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो सर्च कर लीजिएगा, 9 पी एम कल मैंने ये वीडियो बनाया था, अच्छे से आप लोगों को सारा डिटेल सोल्यूशन इसमें मिल जाएगा। सही है। इसके अलावा अगर आप मेरे साथ ज्वाइन करना चाहते हो, पूरी की पूरे पेपर 1 और पेपर 2 की तैयारी करना चाहते हो, तो jrfadda is the platform आप सभी लोगों के लिए complete paper 1 plus paper 2 का अपडेटेड सिलेबस के साथ में जो भी सिलेबस चेंज होगा सबकी लाइव क्लासेस लेकर आप लोगों के लिए हम लेके आने वाले हैं। प्राइस आपको पता ही है, paper 1, paper 2, paper 1 plus paper 2 तीनों की प्राइस आपके सामने है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि आप सभी लोगों के पास में जो आप लोगों का जनरल पेपर होता है उस जनरल पेपर 1 के साथ ये सभी सब्जेक्ट्स अवेलेबल है। हिंदी मीडियम के अंदर अगर आपको कोर्सेज चाहिए तो हिंदी मीडियम के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा बच्चे कमेंट सेक्शन में हिंदी पेपर 2 की डिमांड कर रहे थे, तो पेपर 2 हिंदी भी अब आप सभी लोगों के लिए jrfadda application पर मौजूद है। तो अगर आप लेना चाहते हैं सब्सक्रिप्शन तो देखो सीधी सीधी सी बात है, आपने आंसर की देख ली है। अगर आप लोग आपके पिछले साल की कट ऑफ के आसपास हो तब मुझे लगता है कि रिजल्ट के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हो, बट अदरवाइज अगर नहीं हो तो मैं आपको ये श्योर करती हूँ that you must start your preparation from today onwards. Late जितना करोगे फिर आज वही वाला टाइम आ जाएगा, जैसे कि अभी आपने देखा होगा पिछले 2 दिन वही वाला सीन आप लोगों के लिए रिपीट हो सकता है, ठीक है ना। तो मैं इसीलिए कहती हूँ जितना जल्दी हो सकता है अपनी तैयारी वापस से शुरू कर दीजिए। चलिए आते हैं क्वेश्चन पर बात करते हैं। देखो ये क्वेश्चंस जो मुझे लगता है Challenge करने चाहिए वो है, आपको <clears throat> क्या लगता है क्या नहीं लगता है उसके हिसाब से आप Challenge कर दीजिएगा। बट मेरे हिसाब से जो मैं, अ, मानती हूँ कि सबसे पहले ये वाला जो क्वेश्चन है इसका क्वेश्चन आईडी आप लोगों के पास में गिवन है। I hope आप लोगों को क्वेश्चन आईडी दिख रहा होगा, है ना। क्वेश्चन आईडी जिसमें लास्ट में है 25054। ज्यादातर बच्चे जब मैंने कल ये सॉल्व किया था तो मुझे बोल रहे थे कि मैम सेट है, एलिमेंट की जैसे नहीं ले रहा है, ऐसा है और वैसा है। बट स्टिल मुझे ऐसा लगता है कि क्या कोई बुराई नहीं है, एक बार ट्राई करके देख सकते हो, क्योंकि मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि शायद C का 3 होना चाहिए। और ज़्यादातर बच्चे <clears throat> जो मुझे बोल रहे हैं कि ऐसा है मैम वैसा है, मतलब मिक्स सा एक रिव्यू है, तो मैं ये मानती हूँ कि ये एक डाउट वाली सिचुएशन में है ये क्वेश्चन, ठीक है। हो सकता है कि गलत हो मेरा, बट हो ही सकता है कि सही हो। तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि ये पहला क्वेश्चन है जो मैं मानती हूँ कि अगर मैं आपकी जगह होती तो एक बार ट्राई जरूर करती Challenge करके। तो पहला क्वेश्चन हो गया आप लोगों के लिए ये। दूसरा अगर मैं बात करूँ तो दूसरा क्वेश्चन है ये, देखो कल ये मुझसे मिस हो गया था, मतलब मैंने सॉल्व तो करवाया था आप लोगों को, बट ये क्वेश्चन जो है इसके अंदर भी गड़बड़ है। गड़बड़ कैसे है देखो मैं आप लोगों को बताती हूँ। यहाँ पर इस क्वेश्चन को आप लोग जरूर से Challenge करिएगा।
देखो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट आपको बनाना था, क्वेश्चन आईडी है ये आप लोगों का 25037, लास्ट में 25037 है जिसके, ठीक है। अब देखो एनटीए ने क्या बोला है, आपको यहाँ पर करेक्ट ढूंढना था। तो सबसे पहली बात तो जो ब्लाइंड राइट है वो तो गलत गिवन है, रीड किए बिना राइट कर देना को ब्लाइंड राइट बोलते हैं, तो ये गलत है, यानी कि डी यहाँ पर डेफिनेटली नहीं होना चाहिए था। और आंसर ये भी नहीं गिवन है एनटीए की तरफ से, कोई इशू नहीं है। ग्रैनुलिटी वाला बात बिल्कुल ठीक लिखिए, size of the data item होता है, ये बात बिल्कुल सही है, यानी कि ए भी होना चाहिए था, इसलिए डी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर आपको बोला है कि दो schedulers are said to be conflict equivalent if the order of any two conflicting operations in the same in both the schedules, ठीक है। ये बात जो है ये भी ठीक लिखी है, बट आप ऑप्शन नंबर बी को पढ़िएगा, कह रहा है कि दो ऑपरेशन एक स्केड्यूल के अंदर कॉन्फ्लिक्ट तब होता है जब वो सेम ट्रांजेक्शन के अंदर बिलोंग करते हैं। देखो अब सीन ऐसा है, अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो देखो हम लोग कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबिलिटी पढ़ के आए हैं और उस कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबिलिटी के अंदर हम लोगों ने ये कॉन्सेप्ट को अच्छे से डिटेल में समझा भी था कि <clears throat> क्या सीन यहाँ पर होता है। देखो इमेजिन करिएगा आप सभी लोगों के पास में ट्रांजिशन है वन और आपके पास में है ट्रांजिशन टू, ठीक है जी, और ये आप लोगों का कोई एक स्केड्यूल है जिसके अंदर एक से ज्यादा ट्रांजिशन होते हैं। इमेजिन करिएगा कि आपको कॉन्फ्लिक्ट होने के लिए क्या क्या प्रॉपर्टी है जो रिक्वायर्ड होती है। सबसे पहली बात तो जो आप लोगों का स्केड्यूल है उस सेम स्केड्यूल के जो ट्रांजिशंस है उसके अंदर आप लोगों के क्या होने चाहिए, दोनों ऑपरेशंस होने चाहिए। दोनों में से एक जो ऑपरेशन है वो एटलीस्ट राइट होना चाहिए, दोनों में से एक एटलीस्ट राइट होना चाहिए। तो ये जो प्रॉपर्टी है ये यहाँ पर मिसिंग थी, इन्होंने सिर्फ इतना बोला है कि सेम के होने चाहिए, बट ये इनकम्प्लीट है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो गलत नहीं है पर इनकम्प्लीट है, केवल इतना लिखा हुआ है इसके अंदर, इसीलिए मेरे हिसाब से ये नहीं होना चाहिए। तीन चीजें होती है जो आप लोगों के लिए रिक्वायर्ड होती है कि आप सभी लोगों को जो है वो इस तरीके से चेक करना होता है, टॉप टू डाउन, दोनों सेम स्केड्यूल के अंदर होने चाहिए, अलग-अलग ट्रांजिशन के अंदर होने चाहिए और किसी की एक को राइट होना जरूरी होता है। ये सारी प्रॉपर्टी है जो आप लोगों की होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर बी मेरे हिसाब से इनकम्प्लीट है, तो आप इसको डेफिनेटली चैलेंज कर सकते हो, क्योंकि एनटीए जो है उन्होंने इसका answer I think option number two B दिया है, आंसर इसका बी दिया है, जो मेरे हिसाब से डेफिनेटली गलत है और एक डाउट वाली सिचुएशन हो सकती है, ठीक है जी। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप लोगों का डेफिनेटली मुझे लगता है यहाँ पर गड़बड़ है, जैसे मैंने कल भी बताया था दिसंबर 2014 या दिसंबर 2016 के अंदर भी आपको ऑलमोस्ट यही सेम क्वेश्चन ही बना था। यहाँ पर मल्टीप्लेक्सर कंबाइन कर रहा है, पर मल्टीप्लेक्सर जैसे कि हम जानते हैं कि चैनल्स को कंबाइन करता है, यहाँ पर बताया नहीं है, कुछ भी नहीं बताया है कौन सा चैनल कितने चैनल, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये फोर नहीं एफ ओ यू आर वाला फोर होना चाहिए, इस वजह से ये क्वेश्चन भी जो है मेरे हिसाब से ड्रॉप होगा। आप इसको नहीं भी चैलेंज करोगे तो भी मुझे ऐसा लगता है कि ये ड्रॉप होना चाहिए, पर वैसे अगर मैं बताऊं तो चैलेंज कर देना हमारा ही बेनिफिट है। इस क्वेश्चन का आईडी मैं बता देती हूँ, इस क्वेश्चन का आईडी है 25021।
ठीक है ना। क्वेश्चन का आईडी मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब मैंने आप लोगों को कल इस क्वेश्चन के बारे में बताया था कि मुझे इसको इसमें डाउट है और मैं आपको दोबारा से सॉल्व करके बताऊंगी। देखो यहाँ पर सीन ऐसा है, अगर मैं बात करूं तो आप लोगों को वर्चुअल स्पेस गिवन है चार जीबी की। यहाँ पर सबसे बड़ी गड़बड़ ये है कि यूजुअली हमारे को जब चार जीबी गिवन होता है तो हम इसको करते हैं टू की पावर टू, ठीक है, और इसको हम लोग लिखते हैं टू की पावर थर्टी, और इस तरीके से टू की पावर थर्टी टू का टोटल हमारा वर्चुअल एड्रेस का जो आप लोगों का बिट्स है वो हम लोग निकाल लेते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर हम ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि एग्जामिनर ने ऑलरेडी बोला हुआ है कि नियरेस्ट वैल्यू जो आपको लेनी है वो ये लेनी है कि 4.3 मल्टीप्लाई बाय 10 टू the power 9 होना चाहिए, ये यहाँ पर बोल दिया गया है। दूसरी चीज बोलूं तो टिपिकल पेज साइज आपको चार केबी की गिवन है, तो ऑफसेट निकल जाएगा आप लोगों का टू की पावर टू मल्टीप्लाई बाय टू की पावर टेन से, यानी बारह बिट जो है वो आप लोगों के निकल जाएंगे फॉर अ पर्टिकुलर पेज। ये भी ठीक है। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर आप लोगों को ऐसा बोला हुआ है कि यहाँ पर कितने वर्चुअल पेजेस होंगे। यूजुअली अगर देखो तो आप लोगों का जो पूरा का पूरा वर्चुअल एड्रेस है उस एड्रेस के अंदर जैसे मैंने बताया बत्तीस बिट का मेरा आ रहा था, बारह ये चले गए तो बीस ये हो गए, यानी कि टू की पावर ट्वेंटी जो है वो यहाँ पर आ जाना चाहिए था। बट ऑब्वियसली बात है हम लोगों को इससे भी डिवाइड करना पड़ेगा, एक पेज साइज से भी तो डिवाइड करना पड़ेगा। इतनी टोटल है और इतने पेज एक की साइज है तो टोटल नंबर ऑफ पेजेस कैसे निकलेंगे। तो भी अगर मैं देखूं तो अप्रोक्सीमेटली टू की पावर ट्वेंटी डिवाइडेड बाय आप लोगों का टू की पावर ट्वेल्व के अप्रोक्सीमेटली अगर मैं देखूं तो यहाँ पर आंसर आना चाहिए था। बट एनटीए ने इस क्वेश्चन को 4.3 मल्टीप्लाई बाय 10 टू the power 9 लेके सॉल्व किया है। सिर्फ और सिर्फ इस ब्रैकेट वाली वैल्यू की वजह से मुझे ऐसा लगता है कि इस क्वेश्चन का आंसर जो एनटीए बोल रहा है वो हो सकता है, अदरवाइज ये आंसर गलत है, ठीक है ना। यहाँ पर जो आंसर्स गिवन है, तो अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, टेस्ट कर सकते हो चैलेंज करके। बट इस क्वेश्चन के अंदर जैसे मुझे डाउट था, मैंने आपको बोला था मैं दोबारा सॉल्व करके बताऊंगी, इस क्वेश्चन के अंदर भी वैल्यूज जो है वो थोड़ी ऊपर नीचे गिवन है और अप्रोक्सीमेशन पर ही काम करना पड़ेगा। पेज टेबल की साइज भी बोली हुई है, चाहो तो आप इसको चैलेंज करके देख सकते हो। टू फाइव डबल जीरो सिक्स ये इसका आईडी है। बट स्टिल ये वाले क्वेश्चन की लीस्ट चांसेस मैं मानती हूँ कि आप लोगों के बोनस में जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हंड्रेड परसेंट आप लोगों को लगा देना चाहिए वो लगा देना चाहिए कौन सा, टू फोर डबल नाइन एट। इस क्वेश्चन को अगर आप लोग ध्यान से देखो तो आपसे बोला है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। देखो कह रहा है कि ट्रू स्टेटमेंट में भी virtual function do not implement polymorphism, ऐसा नहीं है, वर्चुअल फंक्शन ये भी नहीं है। We can never build an object from a class containing a pure virtual, pure virtual function ऐसे फंक्शंस होते हैं जिनकी बॉडी नहीं होती, जिनको हम लोग एब्स्ट्रैक्ट भी बोल सकते हैं। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल ठीक गिवन है। नीचे वाला ऑप्शन है pure virtual functions can never have a body. देखो virtual functions, pure virtual functions या एब्स्ट्रैक्ट जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं, उनकी डेफिनेशन ही यही होती है जिनकी कोई बॉडी नहीं होती है। बहुत ही एक्सेप्शनल केस के अंदर हो सकता है कि हम उसके अंदर एक बॉडी डाल दें, ठीक है। बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि आपका 99% ऑफ the cases में ऑप्शन नंबर 4 भी सही होना चाहिए। तो ये जो क्वेश्चन है ये भी मैं मानती हूँ कि आपका ड्रॉप होना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर एक से ज्यादा सही आंसर्स आपके हो सकते हैं। ऑप्शन नंबर 3 और ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पर सही होने चाहिए। क्वेश्चन आईडी मैंने आप लोगों को बता दिया है, आपको डेफिनेटली इसको भी एक बार चैलेंज करना चाहिए, ठीक है ना। 72 वाले को चैलेंज करो या ना करो, 75 वाले को या जो आपको मैंने अभी बताया 24998, इसको जरूर चैलेंज करना है, इन क्वेश्चंस को जरूर चैलेंज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मुझे नहीं पता आप लोगों ने ये ध्यान से देखा है कि नहीं देखा है। मेरे हिसाब से ये जो क्वेश्चन है जिसके अंदर आप लोगों से बोला हुआ है कि डिवाइड करते हैं, तो डिवाइड जो होता है वो राइट शिफ्ट से होता है, अर्थमेटिक राइट शिफ्ट से। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए था 3। एनटीए ने इसका आंसर 2 गिवन है, तो ये क्वेश्चन जो है ये भी मेरे लिए थोड़ा कॉन्फ्लिक्टिंग है। एक बार आ, मैंने देखा भी इसको कल रात को भी दोबारा से मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं देख के बताऊंगी। मेरे हिसाब से मुझे अभी भी इसका आंसर 3 लग रहा है। Let's see कि एनटीए क्या सोल्यूशन देता है हम लोगों को। उन्होंने ऑप्शन नंबर बी बोला है, बट येस अगर मैं आपकी जगह होंगी तो मैं जरूर एक बार इसको चैलेंज करके देखूंगी। 24995 ये इस क्वेश्चन का आइडिया, मैं लास्ट के फिगर्स बता रही हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो इसका आंसर मेरे हिसाब से 3 होना चाहिए। कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि क्या 2 से आप सेटिस्फाई हो। मैं नहीं हूँ सेटिस्फाई, अगर एक सेटिस्फाइबल आंसर मुझे मिल जाएगा तो let's see कि क्या होता है। नेक्स्ट देखिए, 100% क्वेश्चन ड्रॉप होगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन है जो आप लोगों के लिए 100% ड्रॉप होगा। ये क्वेश्चन कहता है आप लोगों के लिए पोस्ट फिक्स्ड एक्सप्रेशन है और आपको इसको सॉल्व करके इसकी वैल्यू निकालनी है। तो क्वेश्चन का आईडी है 24992। इस क्वेश्चन को आप डेफिनेटली चैलेंज करना, तो ड्रॉप ही होगा। देखो आप सभी लोगों को स्टैक यूज करना है। देखो 4 डाला, फिर 3 डाला आप लोगों के लिए, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई आते ही बाहर आ जाएगा, तो 4 3 ज़ा 12 आपके पास में आ जाएगा। फिर आपने 2 डाला, फिर आपने 5 डाला, फिर बाहर निकालोगे तो आप लोगों का जो है वो मल्टीप्लाई होके आ जाएगा, तो 12 हो जाएगा और 2 और 5 जो है आपके लिए 10 हो जाएगा। फिर आप सभी लोगों के लिए प्लस अंदर तो ले नहीं सकते, सॉरी प्लस को, तो हम लोगों को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, 10 और 12 को प्लस कर देना पड़ेगा, तो आप लोगों के लिए जो है वो 22 हो जाएगा। फिर आप लोगों के लिए जो है वो बी आएगा और फिर माइनस होगा। तो यहाँ पर बी की वैल्यू जब तक होगी नहीं तब तक हमारे पास कोई भी एक कांस्टेंट वैल्यू आ ही नहीं सकती है। ये क्वेश्चन भी 100% आपको चैलेंज करना ही है, ये तो ड्रॉप होना ही होना है। तो कुल मिला के अगर मैं बात करूँ तो एक क्वेश्चन आप लोगों का ड्रॉप हो गया, ठीक है। Then आप सभी लोगों के लिए दो, दो क्वेश्चन, ठीक है। Then आप लोगों के लिए 3, फिर आप लोगों के लिए तीन, तीन क्वेश्चन 100% ऐसे हैं जो ड्रॉप होंगे और आप लोगों के लिए बचे हुए जो दो क्वेश्चंस हैं, तीन क्वेश्चंस हैं, उसमें आप लोगों को चैलेंज करना है, ठीक है। 3 questions according to me will be dropped और should be dropped from your UGC NET computer science 2023 दिसंबर वाले पेपर में से। और जो बचे हुए 3 क्वेश्चंस है उसमें से 2 को 100% मैं चैलेंज करूंगी और जो एक है वो आप लोग बताइएगा मुझे, जो 72 वाला क्वेश्चन है वो ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा, जो न्यूमेरिकल वाला पेज टेबल वाला क्वेश्चन है वो मेरे हिसाब से uh, सिर्फ ब्रैकेट वैल्यू के बिहाफ पर जो है एनटीए ने आसपास का आंसर निकाल के दिया हुआ है।
जो कि मुझे नहीं लगता है कि पूरी तरीके से भी सही है, बट हाँ ये ज़रूर है कि ऐसे छः क्वेश्चन है, इसलिए मैंने थंबनेल में भी दस ही लिखवाए हैं क्योंकि इसको मैं कंसिडर नहीं कर रही हूँ। बट हाँ तीन क्वेश्चन ड्रॉप के लिए और दो क्वेश्चन Challenge आपको ज़रूर करने हैं। कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल वाला Challenge करना है और एक आप इसको भी Challenge करके ज़रूर देखिएगा, मेरे कहने पर Challenge कर दीजिएगा। लेट्स सी, गलत होगा तो कोई इश्यू नहीं है, बट अगर सही हो जाता है तो शायद आपका दो नंबर, क्योंकि कभी कभी नेट और जेआरएफ दो दो नंबर से ही रह जाता है, एक एक क्वेश्चन का ही फर्क रहता है। तो इन छह क्वेश्चंस को दोबारा से कंसिडर करिएगा। इसके अलावा पेपर वन के अंदर अगर यूजीसी नेट कंप्यूटर साइंस में आपको कोई डाउट है तो इस कमेंट सेक्शन को मैं ओपन कर रही हूँ, जल्द से जल्द मुझे बता दीजिएगा, जल्द से जल्द मैं उसको रेक्टिफाई कर दूंगी। मैंने अभी तक जितना पेपर वन देखा है मुझे इसमें अभी तक कुछ खास डाउट नहीं देखने मिला है। आपको ऐसा लगता है कि आपकी तरफ से कोई डाउट है आपको पेपर वन कंप्यूटर साइंस के अंदर, तो ज़रूर कमेंट करके बता दीजिएगा। होपफुली वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। कल रात को मैंने पूरे सॉल्यूशंस करवाए हैं, एक बार उसको चेकआउट कर लीजिएगा। कोई और डाउट लगता है तो वो भी पूछ लीजिएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। Thank you so much. इसके अलावा आप लोगों की जो ऑनलाइन क्लासेस हैं पूरी की पूरा बैच बन चुका है। टीओसी से मैंने शुरुआत की थी 18 दिसंबर से एटम 2.0। अगर आपने अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, आपने अभी तक अपनी पढ़ाई शुरू नहीं करी है, I shouldn't use a word subscription क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन मॉडल नहीं है। 12 महीने की वैलिडिटी है आपके पास में, उस वैलिडिटी के अंदर जो भी कोर्स मैं लाऊंगी, चाहे कुछ भी मैं पढ़ाऊँ, रिविजन कोर्स लाऊं, टेस्ट लाऊं, हैंडबुक लाऊं, सब आपको मिलेगी उसी प्राइस के अंदर। तो पेपर वन प्लस पेपर टू वाली सीरीज आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। एटम 2.0 बैच का नाम है, JRFadda एप्लीकेशन है। Thank you so much, bye bye and take care.